Square carrying loop suspended in uniform magnetic field. अब देखो जब कभी भी यूनिफॉर्म magnetic field में कोई भी लूप होता है तो हम सबको पता है करंट कैरिंग लूप पे यूनिफॉर्म magnetic field पे नेट फोर्स जीरो होता है और टॉर्क जीरो हो भी सकता नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो if the force acting on one of the arm of the net force remaining the three, कहता है कि स्क्वायर लूप है suspended in a uniform magnetic field acting in the plane of the loop, magnetic field जो है लूप के प्लेन में है, तो ये जो है लूप है हॉरिजॉन्टल मेरा लूप है, स्क्वायर लूप है और इसमें करंट ऐसे कुछ फ्लो हो रही है, ठीक है, ये करंट आई फ्लो हो रही है। अब स्क्वायर लूप है, magnetic field इसी के प्लेन में है, मतलब magnetic field इस लूप के पैरेलल है, ऐसा कुछ magnetic field भी इस लूप के पैरेलल है। तो ऑब्वियसली अगर इस पे एक आर्म पे फोर्स आ, आ, मतलब एफ है तो कहाँ गया एफ दिया होगा, suspended uniform, if the force on the loop of the force on the loop is, यहां से एफ गायब है तो यहां से एफ एफ आएगा, ठीक है, मिसिंग है। तो एक आर्म पे फोर्स एफ है तो force on the remaining three arm पे कितना होगा यार, माइनस एफ होगा, तभी तो जाके नेट फोर्स जीरो होगा। आया समझ में? अगर ऐसे नहीं समझ में आया तो फिर एक बार इसको कर लो। इस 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 लूप को मैं ऐसे बना देता हूँ, एक स्क्वायर लूप है और यहाँ इसमें ऐसे करंट फ्लो हो रही है, ये ए बी सी डी, और magnetic field इसी के प्लेन में है, वर्टिकली ऊपर रख देता हूँ मैं, या या हॉरिजॉन्टली भी रख सकते हो, कैसे भी रख दो यार। अब तुम अब इसको देखो तो कुल मिला के अगर तुम देखोगे, अगर magnetic field ऐसे है, magnetic field ऐसे है, इसी के लूप में है, तो ये वाला, तो force force on A B plus force on B C plus force on C D plus force on D A must be equal to zero. तो ये अगर उसी के प्लेन में लूप है तो ये तो फोर्स जीरो होना चाहिए, सभी का नेट फोर्स, नेट फोर्स क्या होता है, जीरो होता है एक करंट कैरिंग लूप में magnetic field, जबकि टॉर्क जीरो हो भी सकता है और जीरो नहीं भी हो सकता, ये भी कॉन्सेप्ट है, याद कर लेना है। तो यहाँ से अगर मैं देखूंगा तो ये जो कंडक्टर, ये जो ब्रांच है ए बी पर, जो कि magnetic field उसी के प्लेन में है, तो इसमें करंट ये और ये magnetic field पैरेलल हो गए, तो फोर्स मैं करंट कैरिंग वायर पर किससे निकालता हूँ यार, बिल साइन थीटा से निकालता हूँ। तो अगर मैं बिल साइन थीटा से निकालता हूँ फोर्स, तो यहाँ से इस पे जो फोर्स आ जाएगा, फोर्स ऑन ए बी पे जीरो आ जाएगा यार।
उसी तरह से ये साइन 180 है तो इस पर भी फोर्स ऑन सी डी, इस पे भी फोर्स जीरो आ जाएगा। अब दो आर्म पे तो फोर्स जीरो हो जाएगा, उसी के प्लेन में है, और अगर इस वाले पे एफ है तो इस वाले पे ऊपर की डायरेक्शन में या किधर भी इस वाले पे अगर एफ है तो इस पे माइनस एफ आएगा। तो कर लो, यहाँ पे रख दो सारी value. Force on A B, A B पर फोर्स जीरो है प्लस बी सी, बी सी पे फोर्स मान लेता हूँ मैं एफ है, तो force on C D A पे चाहिए plus force on C D पे जीरो है, तो यहाँ से डी ए पर जीरो, कुल मिला के force on C D, C D पे जीरो है, एक्चुअली सी डी पे जीरो है। यहाँ से, यहाँ से सारी वैल्यू रख दो डायरेक्ट, बहुत आसान सवाल है, हम लोग बस समझा रहे हैं। तो zero plus force on A B और बी सी पे फोर्स एफ है प्लस सी डी पे फोर्स जीरो है प्लस डी ए बच जाएगा, that is must be equal to zero. तो force on D A that is must equal to minus F vector. तो कुल मिला के इतना हम लोगों के पास आएगा। कुल मिला के ये जो माइनस एफ है वो तीनों पे पूछा है तो तीनों पे माइनस एफ लगेगा, उसी के अगर प्लेन में है, मतलब बी ऑप्शन सही है।